स्वागत है आप सभी का DISHA CLASSES ONLINE YouTube channel पर। आज हम देखेंगे कक्षा 11वीं हिंदी का 2021 का फाइनल जो पेपर आया है उसका पूरा सॉल्यूशन मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। और इसको अच्छी तरीके से देखिए, मैंने हर एक क्वेश्चन को ढूंढ कर लिखा है और पूरी मेहनत से तैयार किया है, इसलिए प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिएगा, प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन इसका, इसका आंसर है हमारे पास क, और इसके बाद मैंने पूरे क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 28 तक पूरा सॉल्यूशन आपको इसमें प्रोवाइड करवाया, इसलिए पूरा ढंग से देखिएगा। इससे पहले मैंने एक थोड़ा सा वीडियो अपलोड किया था, उसमें थोड़ा क्वेश्चन आंसर गलत आ गए थे, तो इसलिए अभी हमने पूरा हमारे स्टूडेंट ने और सबने मिलकर ये पूरा अच्छी तरीके से किया है, तो आप पूरा पेपर देख सकते हैं। ओके, तो पहले का आ गया क, दूसरे का निशान लगा रखे आपके सामने, कोई नहीं समझ में आए तो पूछ सकते हो, और गलत हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, इस तरीके से आप पूरा आंसर्स दे सकते हैं। गजगामिनी आ रहा है तीसरे का, नानबाई तुर्रम वाले आ रहा है, सिनेमा आ रहा है, ईद का चांद वाले में कभी कभी दिखने वाला आ रहा है, रिक्तिस्तान में पहले का आ जाएगा देश, दूसरे का आ जाएगा मोहन, तीसरे का आ जाएगा रति, चौथे का आ जाएगा कवयित्री, और पांचवे का आ जाएगा चार, रस के चार अंग होते हैं। ओके, नेक्स्ट सत्य सत्य में पहले तीन और एक आखिरी वाला मात-, मात्र चौथा वाला सत्य है, बाकी सभी असत्य आपको यहाँ पर अगर देखा जाए तो चौथा वाला सत्य है, बाकी सभी असत्य है। ओके, इनको ढंग से देख लीजिएगा, सत्य असत्य आपके सामने है। इसके बाद मैं चौथे वाले में एक वाक्य में उत्तर लाऊं तो आपके सामने इस तरीके से लिखा है, पहले वाले का व्यंजना, दूसरे का समाज सेवी, तीसरे का राणा ने, चौथे का पत्रकार और पांचवें का अनुप्रास। अगर आपको अच्छी क्वालिटी में नहीं दिख रहे हो तो साइड में आपके पास 3 डॉट होंगे, आपकी इस, अ, जो वीडियो चल रहा होगा उन 3 डॉट पर क्लिक करेंगे और 720 या जितनी मैक्सिमम क्वाल-, क्वालिटी आ रही है उतनी क्वालिटी में जाकर देखेंगे तो ये जो अक्षर हैं ये थोड़े अच्छे से नजर आएंगे सब अक्षर आपको। ओके, आगे बढ़ते हैं। सही जोड़ी आपके सामने है। सही जोड़ी में पहले वाले का आ जाएगा हाँ, रामचरितमानस जो कि महाकाव्य है, दूसरे वाले का आ जाएगा शांतरस, तीसरे वाले का आ जाएगा निर्मला पुतुल, चौथे वाले का आ जाएगा पूर्णमासी का चांद और पांचवें वाले का आ जाएगा हमारे पास रोटी का एक रूप। ओके, नेक्स्ट छठे क्वेश्चन से मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 जो हमारा मियाँ नसरुद्दीन की दुकान कहाँ थी, कैसी थी, तो आपके सामने मियाँ नसरुद्दीन की दुकान जामा मस्जिद के पास मटिया महल के घोड़ेला मोहल्ले में थी, स्थित थी और मालूली, सॉरी, मामूली अंधेरी सी थी दुकान थी। ओके, थोड़ा सा कट गया ये, तो ये मामूली अंधेरी सी दुकान थी। नेक्स्ट आगे बढ़ते सभी के आंसर्स देखिए मैं स्कैन करके लाया हूँ, ठीक है। सातवें का है, लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं, तो इस वजह से कहते हैं, हमारे पास आंसर दे रखा है, ठीक है। आठवें वाला ये पूरा आंसर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आठवें का नौवें का आंसर लेते हैं, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा कट गया शायद कहीं पर। सातवें के बाद ये आठवें का, आठवें का आंसर आपके सामने है, अथवा वाला मैंने यहाँ पर आंसर दिया है, ठीक है। स्पीति का इतिहास में कम ही नाम है क्योंकि ऊंचे दर्रों व कठिन रास्तों के कारण आवागमन अत्यंत कठिन था। ओके, नेक्स्ट नौवें वाला, नौवें की तरफ बढ़ते हैं। नौवें में हमारे पास जो पूछा है दख्तों का साया है, धूप का क्या प्रतिकार थे, तो हमने पूरा स्क्रीन, इसका पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, आराम से आपके पास आंसर आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर दस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस जो है हमारे पास शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत में क्या अंतर है। शायद क्वेश्चन नंबर दस I think उसमें आपका ये लिख रखा है, मतलब एक क्वेश्चन ऐसा कुछ है आगे पीछे हो गया शायद हमारा इस बनाने में, उसमें ये पूछ रखा था शब्दकोश वाला। तो शब्दकोश वाले में आप अंत वाला, जिसे अंत अ पहले आता है तो अ वाला लिख देना है, वो पूरा मैंने पेपर देखा है, अभी मेरे पास नहीं है फिलहाल में अवेलेबल। तो वो दसवां ग्यारहवां शायद एक्सचेंज हो गया, तो थोड़ा देख लीजिएगा। अगर ये दसवां क्वेश्चन हो तो आप दसवें का आंसर ये लिख लीजिएगा और ग्यारहवें में उसको शब्दकोश में से सही जमा लीजिएगा। ओके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का शायद आंसर ये है। ओके, ग्यारह बारह में कहीं पर थोड़ा सा चेंज है, आप प्रश्न ढंग से देख लीजिए। और इसका अथवा वाला आंसर हम लेकर आए हैं। भारतीय लोक नृत्य वाला जो पूछा गया क्वेश्चन, उस नृत्य वाले का आंसर ये है, नृत्य वाले का आंसर ये है, तो थोड़ा इसको ढंग से देखिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, प्लीज़ ढंग से देखिएगा। मौखिक संचार से क्या तात्पर्य है, तो ये हमारे पास मौखिक संचार वाला जो अथवा वाला क्वेश्चन है तेरहवें का, वो मैं देखिए दसवें ग्यारहवें बारे में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो उसको थोड़ा देख लीजिएगा। क्वेश्चन गलत नहीं है, उसमें केवल एक क्वेश्चन छूट गया, उसकी वजह से थोड़ा कंफ्यूजन हो गया लिखने में। ओके, क्वेश्चन नंबर तेरहवें का अथवा है। क्वेश्चन नंबर चौदहवें की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदहवें का जो उत्तर है, इसमें दो जो पॉइंट है उसके दोनों पॉइंट आपके सामने पास यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो उत्तर है आपके सामने है, शब्द और अर्थ के संबंध को शब्दी शक्ति कहते हैं और यह संबंध ही शब्द का अर्थ व्यक्त करता है। यह पंद्रहवें का अथवा बता रहा हूं मैं आपको। शब्द शक्ति तीन प्रकार की होती है, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना। ओके, ये काफ़ी इतना सा लिख लेना आपको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। पूरा पूरा पेपर लेकर आया हूँ। क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर आपके सामने है पूरा देर। कबीर ने ऐसा क्यों कहा है कि संसार बोरा गया है, इसका पूरा उत्तर आपके सामने ये रहा है। ओके, पूरा ढूंढ कर लाए हैं तो अच्छी तरीके से देखिए इसको और ढूंढिए खुद भी। क्वेश्चन नंबर सत्रह का आंसर आपके सामने ये रहा है। ओके, ये सत्रहवां क्वेश्चन आपके सामने है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारहवें की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आ चुका है, शायद अठारहवां कहीं पर गायब हो गया है, कोई बात नहीं, कोई अगर आपको परेशानी हो ढूंढने में तो बिल्कुल कहिएगा, मैं आपको बता दूंगा। और उन्नीसवां विरोधाभास अलंकार को उदाहरण से ही समझाइए। ठीक है, दिए हमारे पास कुछ इस तरीके से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीसवां हमारे पास है। क्वेश्चन नंबर अठारहवां कहीं पर मिस हो गया होगा, शायद आगे आ जाएगा या फिर आ, मिस हो गया होगा तो आप ज़रूर देखिएगा और मुझे कमेंट में करिएगा। अगर आपको नहीं आता है तो मैं कमेंट में लिख दूंगा उसका आंसर या फोटो भेज दूंगा। ठीक है, कम्युनिटी में जाकर देख सकते हैं आप। ओके, क्वेश्चन नंबर बीस इस प्रकार से पूरा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस जो है जनसंचार की प्रमुख विशेषताओं वाला पूरा, ये आपको एज it is आपको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, और ये पूरा बड़ा लिख रखा है, आप चाहे जितना लिख सकते हैं आपकी मर्जी से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस हो चुका है। क्वेश्चन नंबर बाईस का जो प्रेमचंद की रचनाएं हमने लिखी है, गबन और गोदान, दो दो रचनाएं बोला है, तो दोनों ये लिखने के बाद इसका भाषा पूछी थी, शैली पूछी थी, इनकी शैलियों की डिटेल आप चाहे जितना लिख सकते हो। ओके, और साहित्य में स्थान आपके सामने पूरा लिख रखा है।
क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ बढ़ते हैं। सुमित्रा नंदन पंत की ये पूरा इतना डिटेल में लिख रखा है, आप चाहो तो जितना काट कूटा कर जो भी चाहो लिख सकते हो। ओके, आपको जैसा भी सूटेबल लगे उस तरीके से आप लिखिएगा। ओके, ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर तेईस हो चुका है। क्वेश्चन नंबर चौबीस जो है इस प्रकार से है, ये कृष्णनाथ वाला कालिदास यहाँ पर आकर के ये प्रश्न है, आपको यहाँ से लिखना है प्रसंग से, संदर्भ से लेकर। ओके, तो यहाँ से ये पूरा लिखिएगा। ओके, और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। आगे बढ़ते हैं, इसका पच्चीसवां जो क्वेश्चन है हमारे पास, उसका संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या आपके सामने ये मैं लेकर आया हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले। फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, विशेषताएं। विशेषताएं आपके सामने ये हैं, तो आपको विशेषताएं भी यहाँ से लिख लेनी है। ओके, ठीक है। इसके बाद ये थोड़ी साहित्य की रचना वाला शीर्षक जो है हमारे पास, वो इसका छब्बीसवां क्वेश्चन, उसका थोड़ा सा थोड़ा इस तरीके से हो रहा है धुंधलापन, लेकिन आप थोड़ा देख लीजिएगा, ठीक है। थोड़ा फोटो खींचने में थोड़ा दिक्कत हो चुका होगा शायद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो सत्ताईसवां क्वेश्चन है, वाद विवाद प्रतियोगिता वाला, ये पूरा आपके सामने इस प्रकार से उसका पत्र लिखना था। ये पूरा पत्र एज it is आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और लिख लीजिएगा। ओके, और इसके बाद अपन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां, इंटरनेट का। इसके दो अ और ब है, एक रूपरेखा है और एक इस पर थोड़ा डिटेल लिखना था, तो ये रूपरेखा प्रस्तावना सभी मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ओके, और ये पूरा अ वाला पूरा इसमें बहुत बड़ा लिख रखा है, आप चाहो तो इसको थोड़ा छोटा करके लिख सकते हो निबंध, या आप किसी किताब में से भी लिख सकते हो, लेकिन मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, मैंने सोचा पूरा पेपर बना ही देता हूँ, इसलिए थोड़ा टाइम लग गया। ओके, और इसका ब वाला जो है हमारा स्वच्छ भारत अभियान पर रूपरेखा बनानी थी, ये रूपरेखा पूरी आपके सामने है स्वच्छ भारत अभियान पर। ओके, तो ये पूरा हो चुका है। कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताएं, और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। आपके लाइक पर डिपेंड करेगा कि मैं आगे के पेपर किस तरीके से बनाता हूँ। ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। अगला पेपर आपका इंग्लिश का बहुत ही जल्द अपलोड होने वाला है। ओके, उसकी तैयारी चल रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। Thank you.